मने समझाए छे हवे that students are not able to make strategy about VNSGU paper हाव आपड़ा VNSGU ना physiology paper निवाद करिये छे paper 1, paper 2, बेह मा सर्खी strategy छे section A 20 mark MCQ तो वो 20 minutes पहले ही निकाल दिया अभी हमारे पास क्या बचा 3 गंटे में 100 mark का paper लिखना होता है तो अभी हमारे पास 160 minute बचा 160 minute में 80 mark का करना है तो section B और 16 C दोनो 40 40 mark के है अभी कोई भी section B या C कैसे divided है कि one full question बराबर 10 mark का field second question में short note return करने है वो 5 out of 6 है ना 5 short note लिखने है 6 out of 5 वो 15 mark question 3 B 15 mark लेकिन section B और C में यहीं बे बच्चों को problem हो रही है question 2 और question 3 के बीच में time management नहीं कार पार है यहाँ पे बहुत लंबा लिख देता है छोटी छोटी short note में और यहाँ पे और full question में फिर बहुत कम लिख रहा है आप पहले तो section यही attend करेंगे वो तो compulsory पहले पेपर ले लेंगे 20 मिनिट में फिर आपके पास time बचता है 160 मिनिट, 80 मिनिट पर एवरी section अभी आप supply बानते हैं, आप sticker chip काते हैं, supervisor आके check करेगा, पांच मिनिट चली जाएंगी तो 75 मिनिट पर एवरी section तो सबसे पहले आप question 1 लिखें 15 मिनिट में या 20 मिनिट में अपना full question बंद कर दें, ठीक है लिखे, now you don't visit this question 2 first है ना, वही आपका time खा जाता है, अभी आप पहले question 3 पे चले जाओ और exactly 30 मिनिट का marker रखो, ठीक है 30 मिनिट का marker रखने के बाद, for every short note you take आराम से 10 minutes ओके, तो 3 मिनिट के आपके अच्छे short note खतम हो गए, ready now you address question 2 है ना, अभी आपके पास time कितना बचा है, 30 मिनिट और आपको short note कितनी लिखनी है, 5 तो वो एकदम छोटी-छोटी short note है, तो per short note 6 minute, per short note 6 minute per short note is a really good for 3 mark वाले प्रशन, ये real example है, this person managed to pass, है ना, उसका full question अच्छा हुआ, लेकिन जो मुझे बहुत अच्छा लगा, कि उसका time management, उसको पता था वो, वो, last में manage नहीं कर पाएगा, so he attend question 3 first, and he manage to give a enough length, so he manage 10 marks in question 2, बराबर, अभी, सफर कौन हुई, सफर हुई है, उसका question 2, definitely उसके पास question 2 लिखने के लिए बहुत ज़्यादा time नहीं है, तो उसने बराबर equal time management करके, सारे question को answer किया, तो उसको 6 mark तो आही गए, तो ultimately उसका total जो है, minimum से उपर जा रहा है, so this is a good strategy, है ना, what is good strategy, again I am repeating, कि section 2, कोई भी section में, छोटी short note को पहले मत लिखो, वो तुमारा time खा जाती है, तुम control नहीं कर पा रहे हो, है ना, उसको पीछे छोड़ दो, क्या करो भी, कि पहले तुमारा full question खतम कर दो, 15 minute में, उसको बहुत long मत लिखो, उसके बाद question 3 repeat करो, every short note थोड़ी थोड़ी लंबी लिखो, सबको 10 mark दो, और इधर छोटी छोटी short note को क्या देंगे हम, है ना, 6 minute per short note,